नमस्कार दोस्तों, द मास्टर Prakash क्लासेज में आप सभी भावी शिक्षकों का बहुत बहुत स्वागत है। ये आपके प्रश्नोत्तरी श्रृंखला चलाई जा रही है, जिसमें आपका प्रत्येक दिन 25 क्वेश्चन का विश्लेषण होता है और 20 क्वेश्चन आपके सुपर टेट में आना है। तो अगर 25 क्वेश्चन को पूरा ईमानदारी के साथ आप लोग जुड़कर मेहनत करके विश्लेषण सुनते हैं और कॉपी कलम लेकर नोट करते हैं तो इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला है। तो देखेंगे आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपका, तत्सम शब्द का चयन कीजिए। बताएंगे शेर, बब्बर शेर, व्याघ्र, बाघ। तो हम आपको जितनी बार भी पढ़ाते हैं ट्रिक बताते हैं कि जहां आपका छा आए, छा मतलब ये छ क्षत्रिय वाला, त्रा आए और खटीसा आए, आधा रा आए और कोई भी आधा वर्ड आए, वहाँ आप तत्सम शब्द लगाएंगे। ये पांच नियम है आपके, जो अगर अपने भेजे में आप लोग डाल लिए तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत होने वाला तत्सम का नहीं है। तो बताएंगे इसमें कौन सा हो जाएगा, ये नियम फॉलो करिए आप। तो शेर होगा कि बी आपका बब्बर शेर होगा, सी आपका बाघ होगा, डी ऑप्शन व्याघ्र होगा कि डी ऑप्शन बाघ होगा। तो बताएंगे कौन सा हो जाएगा। तो पहले का आपका सी हो जाएगा व्याघ्र। अगला क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना नहीं भूलिएगा आप लोग। माँ का तत्सम है, माँ शब्द का तत्सम है, बताना माता होगा, मातृका होगा कि मातृ होगा कि डी ऑप्शन आपका अम्मा होगा। तो दूसरे का बताएंगे आप लोग कौन सा हो जाएगा, माँ शब्द का तत्सम माता होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है आपका। नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है? तो पहले तो ये जानिएगा विशेषण क्या होता है। तो विशेषण आपका जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताता है वही आपका क्या होता है, विशेषण होता है। बेहतरीन समझ रहे होंगे आप लोग कि जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए उसे क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन उठता है कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं। तो आपका विशेषण कितने प्रकार का होता है, तो चार प्रकार का होता है। कौन कौन सा होता है भैया? तो संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। तो बताएंगे नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है आप लोग। तो आप बताइएगा। अब आपके समझ में नहीं आ रहा है कि हम कौन सा ऑप्शन लगाएं, तो परेशान होने की बात नहीं, आप तुरंत काटिए इसको तीनों ऑप्शन। तो क्या नीली कोई संख्या है? नहीं, तो ये ऑप्शन काट दीजिए। परिमाण मतलब नापना तौलना क्या होता है भैया, हमारे साथ बोलिएगा आप लोग। परिमाण का मतलब क्या होता है? तो नापना तौलना। क्या आप नीली साड़ी, जो नीला शब्द है इसको माप तौल सकते हैं? नहीं, ये भी काट दीजिए। अगला क्वेश्चन आपका बचा सर्वनामिक और गुणवाचक। तो आप बताना क्या नीली सर्वनाम कभी पढ़े हैं आप? नहीं पढ़े, तो आपका क्वेश्चन बेहतरीन जवाब आपका सी हो जाएगा। और इसी प्रकार आप लोग करते रहे तो आपका चाहे विशेषण से क्रिया से आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला। तो क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे आप लोग, विशेषण शब्द का चयन कीजिए। विशेषण अभी आप लोगों को डिफिनेशन बताई कि जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए उसे क्या कहते हैं भैया, विशेषण। अब यहाँ बताना कि सरपंच है कि बी पांचवा है, सी प्रपंच है, डी पहुँच है। तो जो पहुँच है वो आपका क्रिया है और सरपंच आपका संज्ञा है, प्रपंच भी आपका संज्ञा है। बचा आपका बी ऑप्शन पांचवा, पांचवा आपका विशेषण है। आप पूछे कौन सा विशेषण है पांचवा, तो बताइएगा आप लोग कौन सा विशेषण हो गया जाएगा। तो पांचवा विशेषण आपका संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। संख्यावाचक में भी कौन सा विशेषण, तो आप आंसर देंगे क्रमवाचक विशेषण। ये सब आपको डिटेल में पूरी हिंदी पढ़ा दी गई। अगर आप लोग इच्छुक हैं कि हम थ्योरी सही से कम्प्लीटली पढ़ लें तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप वहां जाएंगे तो आपको कंप्लीट हिंदी आपको मिलेगी। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच, ऋषि संज्ञा शब्द से विशेषण शब्द क्या बनेगा, बताएंगे। ऋषि से आर्ष बनेगा कि ऋषि कल्प बनेगा, सी ऑप्शन ऋषि तुल्य बनेगा, डी ऑप्शन ऋषि वत बनेगा। तो पाँच का बताएंगे आप लोग कौन सा हो जाएगा भैया, तो पाँच का ऋषि संज्ञा शब्द से विशेषण आर्ष बनेगा। समझ रहे हैं आप लोग, ऋषि से क्या बन जाएगा भैया, आर्ष। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है, तो बताना भयभीत, निर्भीक, भीरु, भय। तो बताएंगे छठवां का कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा आंसर आपका। तो व्याकरण की दृष्टि से भय जो है विशेषण नहीं है, तो फिर भय है क्या, तो विशेष भय जो है आपका भाववाचक संज्ञा है। नोट करते चलिए भैया, आप कॉपी और पेन जरूर लेकर बैठिएगा क्योंकि बेहतरीन रिजल्ट के लिए प्रैक्टिस अभ्यास बहुत ज़रूरी होता है। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात, एक प्रतिभा संपन्न छात्र का विशेषण है, बताना एक प्रतिभा संपन्न छात्र। अब इस वाक्यांश में आपका विशेषण कौन सा हो जाएगा, बताएंगे कुशल, चतुर, शील, मेधावी। तो बताएंगे सात का कौन सा हो जाएगा भैया, तो आपका सात का डी हो जाएगा, मेधावी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है, बताएंगे परीक्षा, बी बीमारी, सी आशीर्वाद, डी पारलौकिक। तो आठवां का आपका बेहतरीन आंसर होगा कौन सा, पारलौकिक होगा। तो बीमारी का कैसे होगा, तो बापे बड़ी की मात्रा बी लगता है भैया। आशीर्वाद भी आपका गलत है क्योंकि आशीर्वाद होता है बड़ा आ सापे बड़ी की मात्रा वा के ऊपर रा ठीक है दा हो गया। परीक्षा भैया जो होता है उस परीक्षा में रा पे छोटी की मात्रा नहीं होती, रा पे बड़ी की मात्रा होती है। ये सब उम्मीद है आप लोग नोट जरूर करते होंगे। अच्छा, जब नोट करेंगे ना तो बैठ के पढ़ेंगे, और नहीं तो कुछ लोग होते हैं ऐसे अंदर घुसे रहेंगे और वहीं से पढ़ते रहेंगे, मतलब बस किसी तरीके से मोबाइल टांगे रहें बस। और जब आप लिखेंगे ना तो एक्टिव रहेंगे आप लोग, नींद ऊंद भी नहीं आएगी, है कि नहीं।
आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित संधि विच्छेद में से किसमें यण संधि है? बताएंगे आप लोग। अच्छा, यण संधि में कितने वर्ण आते हैं? तो आपके चार वर्ण आते हैं। कौन कौन से भैया? तो या आता है, वा आता है, रा आता है और ला आता है। तो अब बताएंगे आप लोग कि नारी धन इंद्र में है, कि शुभ धन इच्छा में है, कि मत धन ऐक्य में है, कि परिधन आवरण। तो डी ऑप्शन आप लगा लीजिएगा, परिधन आवरण क्या बनेगा भैया? तो पर्यावरण बनेगा। क्या बनेगा? पर्यावरण। मतैक्य बनेगा इसमें वृद्धि संधि, नारेंद्र बनेगा इसमें आपका दीर्घ संधि, शुभेच्छा बनेगा इसमें आपका गुण संधि है। समझ गए होंगे आप लोग। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर दसवां। आप लोग सब्सक्राइब जरूर करिएगा, इससे हम लोग मोटिवेट होते हैं कि आप लोगों को हमारा सेशन बहुत पसंद आ रहा है। तो देखिएगा दसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संकर है? तो बताएंगे मयूर है कि शिक्षा है कि सेठ है कि रेलगाड़ी है। तो दसवां का कौन सा हो जाएगा आपका? संकर शब्द है। अब पहले आपको पता होना चाहिए संकर होता क्या है। तो बम बम भोले भंडारी वाला नहीं भैया, क्योंकि उसमें संकर में बड़ा सा होता है। क्या होता है भैया? बड़ा सा। और इसमें कौन सा है? तो छोटा सा है। तो इसमें जिस संकर शब्द उसे कहते हैं जो दो भाषाओं का मिश्रण हो, उसे आप लोग संकर शब्द कहेंगे। आप लोग क्या मतलब व्याकरणिक दुनिया में ही सब लोग संकर शब्द कहेंगे। ये आपका रेलगाड़ी है, क्योंकि रेल आपका इंग्लिश शब्द है और गाड़ी आपका देशज शब्द है। अगला क्वेश्चन नंबर देखेंगे भैया ग्यारह। कौन सा भैया? ग्यारह। निम्नलिखित वाक्य को उचित मुहावरा लगाकर पूरा करें। परस्पर विरोधी दल का सहारा लेना क्या है? बताएंगे। फिल इन द ब्लैंक्स इसको भरिएगा आप लोग। ए ऑप्शन कब्र खोदना, बी ऑप्शन अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, सी ऑप्शन जान जोखिम में डालना, डी ऑप्शन सूरज को दीपक दिखाना। बहुत बढ़िया है ये मुहावरा, आप लोग बताएंगे। तो ग्यारह का खतरनाक क्वेश्चन है ये आपका। ग्यारह का हो जाएगा बी हो जाएगा भैया, अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना। अगर परस्पर विरोधी दलों को आप सहारा दे रहे हैं तो समझ लीजिए आप अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। इसीलिए कभी भी विरोधी दल का, वैसे भी दुनिया में विरोधी दल का आप कभी साथ मत दीजिए, क्योंकि वो तो डूबेंगे ही और आपको भी डुबा देंगे ना। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह, भाषा का मूल रूप कौन सा है? लिखित रूप, मौखिक रूप, मानक रूप, डी आपका साहित्यिक रूप। तो बारह का आप बताएंगे कौन सा हो जाएगा। तो बारह का आपका बेहतरीन आंसर हो जाएगा बी, भाषा का मूल रूप मौखिक है। क्योंकि भैया जब पहले भाषा बोली जाती थी तो रिटर्न की कोई सामग्री नहीं रहती थी, कोई लिखा पढ़ी नहीं होता था, समझ रहे हैं, केवल मौखिक होता था। जैसे आज लोग चिड़िया, भैंस, ये सब जानवर बोलते रहते हैं।
अगला क्वेश्चन देखेंगे भैया, क्वेश्चन नंबर तेरह, राजपुत्र में कौन सा समास है? बहुत बेहतरीन क्वेश्चन। द्वंद्व समास, बी बहुव्रीहि समास, सी तत्पुरुष समास, डी आपका कर्मधारय। तो तेरह का आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा, बताएंगे आप लोग। तो राजा का पुत्र होगा आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। तत्पुरुष समास की डेफिनेशन, परिभाषा क्या होती है, नोट कर लीजिएगा पेन लेकर कि जिस समास का या जिस पद का उत्तर पद प्रधान हो वो आपका कौन सा समास होता है, तो तत्पुरुष समास होता है। अगला क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौदह, हथियार डाल देना मुहावरे का क्या अर्थ है? हथियार डाल देना, बी शस्त्र वापस करना, सी हार मान लेना, डी हथियार छूट जाना। तो चौदह का आप लोग बताएंगे कौन सा हो जाएगा। तो चौदह का आपका चौदह का आपका कौन सा हो जाएगा? तो चौदह का सी ऑप्शन हो जाएगा, हार मान लेना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आपने हमें आपने हमें महान कर दिया, यह कैसा वाक्य है? बताएंगे आप लोग। आज्ञार्थक वाक्य है, विस्मयादिबोधक वाक्य है, निषेधार्थक वाक्य है, इच्छा बोधक है। तो पंद्रह का आप लोग बताएंगे कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा, विस्मयादिबोधक वाक्य है ये। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सोलह, प्रभंजन शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो झंझा होगा, बी प्रचंड वायु होगा, सी विध्वंसकारी होगा, डी तेज हवा होगा। तो सोलह का आपका कौन सा आंसर सही हो जाएगा भैया? तो सोलह का ए हो जाएगा, प्रभंजन शब्द का पर्यायवाची झंझा होता है। अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे, कनिष्ठ का विपरीतार्थक शब्द क्या है? श्रेष्ठ है कि या श्रेष्ठ है कि ज्येष्ठ है कि वृद्धि है? तो सत्रह का बताएंगे आपका कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, सी ज्येष्ठ होगा। अगला क्वेश्चन आपका अट्ठारह, ये बहुत लाजवाब क्वेश्चन है आपका, बीड़ा पाणी में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है, कर्मधारय समास है, अव्ययीभाव समास है कि द्वंद्व समास है? तो बीड़ा पाणी, जिसके हाथ में बीड़ा हो अर्थात सरस्वती माँ, और जहाँ अर्थात आ जाए वहाँ आपका कौन सा समास हो जाता है? बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, व्युत्पत्ति की दृष्टि से शब्द के कितने प्रकार होते हैं? बताएंगे तीन प्रकार, बी ऑप्शन चार प्रकार, सी ऑप्शन पाँच प्रकार, डी ऑप्शन दो प्रकार। तो उन्नीस का फटाफट आप लोग आंसर देंगे। तो व्युत्पत्ति की दृष्टि से आपका कितने प्रकार हो जाएगा? बी चार प्रकार। कौन कौन होते हैं भैया? तो नोट कर लीजिएगा, तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर बीस, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तीन भेद, पांच भेद, आठ भेद कि छह भेद। तो अर्थ के आधार पर आपके कितने भेद होते हैं? तो बीस का आंसर बताएंगे, अर्थ के आधार पर आठ भेद होते हैं वाक्य के। अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे, साहित्य जनता की चित्त वृत्तियों का संचित प्रतिबिंब है, यह उक्ति किसकी है? स्टेटमेंट से भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपका। तो बताएंगे नागेंद्र हैं कि रामचंद्र शुक्ल हैं, सी हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, डी आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। तो इक्कीस का बताएंगे कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा भैया, इक्कीस का रामचंद्र शुक्ल हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे आप लोग, मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पत्रिका थी? द्विवेदी युग की, बी छायावादोत्तर युग की, सी भारतेंदु युग की, डी आपका छायावाद युग की। तो बाईस का बताएंगे आप लोग कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो बाईस का सी हो जाएगा, मर्यादा भारतेंदु युग की प्रसिद्ध पत्रिका है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेईस, खग का पर्यायवाची है। तो खा माने होता है भैया आकाश और गा माने होता है चलने वाला। तो जो आकाश में चले उसे एक शब्द में कहते हैं खग, और खग का हो जाएगा विहंग। विहंग का मतलब क्या होता है? आपका पंछी होता है। चंद्रमा का जान रहे हैं आप लोग, मून, मून तो इंग्लिश शब्द है, है कि नहीं? मयूर का तो कई है, कलापी है और है आगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे चौबीस, गति का पर्याय है, बताएंगे चाल होगा, बी मार्ग होगा, सी कर्म होगा, डी आपका क्रिया होगा। तो चौबीस का बेहतरीन आंसर होगा गति का मतलब चाल होता है। इस सेशन का आखिरी और पच्चीसवां क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, और बढ़िया क्वेश्चन भी है, मतलब दम है क्वेश्चन में कि जब आखिरी आता है ना तो कुछ ना कुछ बेहतरीन रहता है आपका। आड़े हाथों लेना, वाह, इसमें कौन सा विकल्प सही होगा बताएंगे। ए स्वागत करना, बी सीने से लगाना, सी खरी खोटी सुनाना, डी धक्का देना। तो पच्चीस का कौन सा हो जाएगा? सी खरी खोटी सुनाना। तो वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। तो ये आपका पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।